गुड मॉर्णिंग एपी संडे मॉर्णिंग तो अल फ्यू ग्रैटिटीड डॉक्टर हरीमेल सर्थ डॉक्टर एमेल सेगल सर्थ आज एक केस हम डिसक्स करेंगे एक 35 यर ओल डेडी थी जो मेरे पास आये थी लुकोरिया के लिए और मेंसुर इरेगुलर्टीज के लिए और वो गर की में अर्णिंग मेंबर थी उसका अजबंट का भी जॉप था लेकिन उसका अजबंट से यह ज्यादा ही कमाती थी फिर मैंने पूछा तो केस टेकिंग के टाइम में उन्हें बताया कि मैं सुबह में गर पर उठके काम करती हूं मरतनों अगर भी करती हूं रसो भी पकाती हूं सब के लिए खाना भी पकाती हूं फिर जॉप पे जाती हूं वापस इवनिंग में भी घर पे आके काम करती हूं और वो उनके फैमिली में उनका हस्बन था पाट साल की बच्ची है और सांस है ससुर है तो उन्होंने बोला कि इतने टाइम से में काम कर रहूं घर में सब को संभाल थे भूए अच्ही तरह से रखती हूं लकिन कभी भी मेरे लिए उन लोगने दो सब्त अच्छे बोले रही हैं फिर जब ईहादो को बहें पूछा के लिए मैं हस्बन ने यही बता कि कि वो मंटे नेशनल कंपनी में काम करती है, इसके लिए उसको पकड़ बहुत है, अपने आप पे बहुत अभी माने, लेकिन घर में कभी यह दिखाती नहीं, और जल्दी से किसी की बात यह मानती भी नहीं है, उसको लगता है कि सब लोग उसके बारे में अच्छा अच्छा उसकी वाँ वाँ करे, में इच्छा उसकी वही रहती है, और रात में भी घर पर आके काम करती है, यहां वो क्या चाहती है, कि अगर में वो काम करती है, सुबह खाना पकाती है, चौब पे चाहती है, में अर्णिंग मेंबर है, और रात में भी घर पर आके काम करती है, यह वो यह चाहती है कि इतना सब काम करके उसके बारे में कोई दो सब्दा अच्छा बोले, उसके बारे में अच्छी तरसे बात करें So that is sensitive to opinion of others and longing for the good opinion of others Second thing कि वो चाहती है कि सब लोग उसकी वावा करें, उसकी तारीफ करें जो भी काम करती वो अच्छी तरसे appreciate करें That is flattered, desire to be flattered The third rubric है कि वो obstinate है, लेकिन उतने ज्यादा दिखाती नहीं है अकडू हर बोत क्योंकि उसको अपने अपने अभी मान है वो मल्टी नेशन कंपनी में काम करती है, husband से ज्यादा पईसा कमाती है लेकिन अपनी अकड उतनी दिखाती नहीं है So, the rubric is obstinate but tries to appear amiable That means, वो सबसे अच्छी तरह से रहती है अपनी जो obstinacy, अपनी जो हाटीने से वो उतनी तिखाती नहीं है सबके साथ And the medicine is Palladium Thank you Hello If you are new to Mind Method If you have trouble choosing rubrics If you have trouble to differentiate with similar remedies If you have difficulty understanding rubrics or mentality of the patient If you want to start your homeopathy practice along with allopathy practice We have the solution Join HSS basic course Register HSH basic advanced course For this you have to contact Dr. Ashok Avadhyya Phone number is 9893805528 Thank you